Welcome to Shaheen AICU online program. आज हम लोग ज्योमेट्री के और ज्योमेट्रिकल इंस्ट्रूमेंट्स के कुछ बेसिक्स के बारे में सीखेंगे। तो आज की क्लास में हमें ये सब चीज़ें सीखनी है। सबसे पहले हमें पढ़ना है कुछ इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में। तो पहला इंस्ट्रूमेंट ये रहा, पहला इंस्ट्रूमेंट है कॉम्पास। कॉम्पास में दो ब्रांच होती है, ये ब्रांच नुकीली होती है और इस ब्रांच में पेंसिल लगाने की जगह होती है। कॉम्पास को उर्दू हिंदी में क्या कहते हैं? प्रकार कहते हैं। ये चांद है, चांद कुछ आधे चांद की तरह होता है, इसे प्रोटेक्टर कहते हैं। अपने ज्योमेट्री बॉक्स निकालें और देखें, ये सब चीज आपको उसमें जरूर मिलेगी। ये डिवाइडर या कासिम है, ये जो है इसके कॉम्पास के एक साइड पे नोक नोक होती है और दूसरे साइड पर पेंसिल लगा के नोक बनाते हैं। यहां पर क्या होता है, दोनों साइड पर क्या होती है, नोक होती है। इसके बाद सेट स्क्वायर स्क्वायर या गुनिया होते हैं। ये इस तरह के दो ट्रायंगल शेप के ऑब्जेक्ट होते हैं और ये रूलर या फिर ये पैमाइशी पट्टी है। तो ये देखिए, ये एक ज्योमेट्री बॉक्स की फोटो दी है। ज्योमेट्री बॉक्स में ये वाला जो ऑब्जेक्ट है ना पीछे पीछे, ये रूलर या पैमाइशी पट्टी है। पीछे ये गोल गोल दिख रहा है, ये गोल गोल चांदा या प्रोटेक्टर होगा और ये ट्रायंगल के फॉर्म में कॉम्पास है। ये सामने में डिवाइडर है, देखिए डिवाइडर के दोनों तरफ नोक नोकीला है, जबकि कॉम्पास जो है एक तरफ से नोकीला है। कुछ टर्म्स आपके साथ डिस्कस करने हैं। एक पॉइंट को क्या कहते हैं? नुक्ता। एक पॉइंट या नुक्ता, पॉइंट, ये छोटा सा पॉइंट है। अगली चीज है लाइन। लाइन को और क्या कहते हैं? खत। लाइन बेटा किसी भी तरफ खत्म नहीं होती, इधर भी दूर तक चली जा रही है और यहां भी दूर तक चली जा रही है। अगली टर्म है लाइन सेगमेंट या किता खत। ये क्या होता है बेटा? ये दो पॉइंट्स के बीच में होता है, आगे खत्म हो जाता है, यहीं से यहीं होता है। ये रे है, रे क्या है? शआ। ये एक तरफ पॉइंट होता है और दूसरी तरफ क्या होता है? एरो होता है। देखिए, चलिए मैं फिर से एक बार समझाता हूं। ये एक लाइन सेगमेंट है। लाइन सेगमेंट में क्या होगा, एक जगह से शुरू होगी, एक जगह से खत्म होगी, जबकि लाइन के साथ क्या है वो चलती रहेगी। बल्कि लाइन के आखिर में हम क्या बनाएंगे बेटा? एरो बनाएंगे। ये एरो क्या बता रही है कि ये हमेशा चलती जा रही है। तो ये क्या थी? ये थी लाइन सेगमेंट। ये क्या थी? लाइन सेगमेंट, या इसे क्या कहते हैं?
किताए खत, ठीक है। और ये क्या है बेटा? ये लाइन है, लाइन कहीं खत्म नहीं होती, शुरू नहीं होती, इसे क्या कहेंगे बेटा? खत। इसके अलावा एक चीज और है जो एक तरफ यहां से शुरू होती है पर चलती चली जाती है, इसे क्या कहेंगे? रे, या इसे क्या कहते हैं बेटा? शुआ, ठीक है। इसे क्या कहेंगे बेटा? इसे कहेंगे शुआ, ठीक है। क्या समझ में आ गए सारे टर्म्स? लाइन कितने तरह की हुई? एक हो गई कतई खत, कतई खत, जो लाइन सेगमेंट होगी दोनों तरफ, एक जगह से शुरू होगी एक जगह से खत्म होगी। लाइन खुद कहीं खत्म नहीं होती, लाइन चलती चली जाती है। और शुआ क्या है बेटा? एक रे है, है ना, एक तरफ से शुरू होती है लेकिन दूसरी तरफ चली जाती है। उम्मीद करता हूं समझ में आ गया। और एक दो टर्म्स हैं। एक है बेटा पैरेलल लाइंस या मुतवाज़ी खुतूत। पैरेलल लाइंस कौन सी होंगी बेटा? पैरेलल लाइंस वो होंगी जो अगल बगल चलती होंगी, दोनों पे कभी एक दूसरे को काटेंगी नहीं, इन्हें क्या कहते हैं? Parallel lines. Parallel lines की सबसे अच्छी मिसाल ट्रेन की पट्टियां हैं, है ना। पैरेलल लाइंस यानी या फिर मुतवाज़ी खुतूत। पैरेलल लाइंस को और क्या कहते हैं? मुतवाज़ी खुतूत। और अगर दो लाइन एक दूसरे से कट काट रही हो तो ये इस पॉइंट पर दोनों काट रहे हैं, इन दोनों पॉइंट्स को कहेंगे इंटरसेक्टिंग लाइंस। ये दोनों लाइंस एक दूसरे से टकरा रही हैं, ये दोनों लाइंस एक दूसरे को काट रही हैं। इन पॉइंट्स को और क्या कहते हैं? काते खुतूत। ये क्या है बेटा? काते खुतूत।
ठीक है, ये दोनों लाइन एक दूसरे को काट रही हैं। इसके अलावा दो लाइन काटती इतनी जोरदार हैं कि बिल्कुल यूं काटती हैं। ये दोनों एंगल, ये जाविया 90 डिग्री का होता है। इनको क्या कहते हैं? परपेंडिकुलर लाइंस या फिर उमूदी खुतूत। इन्हें क्या कहते हैं? परपेंडिकुलर लाइंस या फिर उमूदी खुतूत। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं ये सारे टर्म्स आपको समझ में आ गए। नुक्ता, खत, कतए खत, उसके बाद शुआ, उसके बाद मुतवाज़ी खुतूत, उमूदी खुतूत और काते खुतूत। जरा सा आगे बढ़ते हैं। अब हम सीखने जा रहे हैं कि ये एक लाइन है और इस लाइन के पैरेलल एक लाइन बनानी है जो इस नुक्ता पी से पास होता है। हमें एक लाइन चाहिए जो इस लाइन के पैरेलल हो, मुतवाजी हो, लेकिन पी बिंदु से पास होती। इसको बनाने का तरीका सीखें। क्या करें, पी से कोई भी एक लाइन खींच दें। ठीक है, इसके बाद क्या करें, कॉम्पास ले लें, कॉम्पास ले लें, प्रकार ले लें, प्रकार की नोक को यहां रखें, पेंसिल की मदद से यहां पर एक इस तरह की आर्क काट दें। ठीक है, और फिर यही रेडियस लेकर यहां से एक और आर्क, यहां पे नोक रख के एक और आर्क काट दें। इसके बाद क्या करें, पेंसिल नोक यहां रखें, प्रकार को छोटा करें जब तक कि ये बिल्कुल यहां पर इसकी पेंसिल ना पहुंच जाए, इस बिंदु। जब इस बिंदु पे पहुंच जाए तो नोक यहां रखकर एक लाइन और काट दें। ये पॉइंट आ गया, इस पॉइंट को पी से ज्वाइन करें और ये जो लाइन आप बनाएंगे, अगर ठीक ठीक बनाएंगे तो ये लाइन पीछे नीचे वाली लाइन के क्या होगी, मुतवाजी होगी। यही तरीका है। ये देखिए इन्होंने क्या किया है, ये लाइन थी, पी से पॉइंट मार्क करना था, पी से इन्होंने एक ये लाइन खींच दी। उसके बाद एक्स पर नोक रख के ये क्या बनाया, एक आर्क बनाया। इसके बाद एक्स पर नोक रख के आर्क बनाया, उसी रेडियस के साथ पी पर नोक रख के एक और आर्क बनाया। क्या समझ में आया? उसके बाद एम एन की दूरी प्रकार से ली और यहां से उसी दूरी के ये लाइन खींच दी, ये बिंदु आ गया। इस बिंदु को बेटा पी से जोड़ दिया तो ये लाइन आ गई सीडी, और ये जो सीडी लाइन है ये नीचे वाली लाइन के मुतवाजी होगी। क्या सबको समझ में आया ये तरीका? अगली चीज हमें डिस्कस करनी है। अब हमें यह डिस्कस करना है कि 3 सेंटीमीटर का निस्फ कतर का दायरा बनाइए। रेडियस कितना दिया है? 3.5 सेंटीमीटर। रेडियस कितना दिया है? 3.5 सेंटीमीटर। तो एक कॉम्पास लीजिए, जीरो पर एक नोक रखिए, 3.5 पर पेंसिल को रखिए। ये जो दूरी है बेटा कितनी है? 3.5 सेंटीमीटर। अब इस नोक को यहां रख के पेंसिल को घुमा दीजिए। ये जो प्रकार, ये जो कॉम्पास बनेगा, ये कितने, इसका रेडियस कितना होगा? 3.5 सेंटीमीटर। क्या समझ में आया? इसी के साथ ये लेक्चर खत्म हुआ। मिलता हूं आप लोगों से अगले लेक्चर में, ज्योमेट्री के बारे में हम लोग बातें जारी रखेंगे। जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।